जय माता दी मित्रों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ मित्रों आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मित्रों, एक वशीकरण का शाबर मंत्र आज मैं आपको बताऊंगा और इस मंत्र से आप किसी भी स्त्री का, किसी भी महिला का, किसी भी लड़की का वशीकरण कर सकते हैं। लेकिन प्रयोग में लेने से पहले मैं आपको यही बताऊंगा कि किसी भी अनुचित कार्य के लिए इस मंत्र का इस्तेमाल मत कीजिएगा। आप अगर आप सच्चे हैं, सही हैं और आप अपने आप को सही साबित करना चाहते हैं, आपकी कोई गलती नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ इस मंत्र का इस्तेमाल अच्छे कार्य के लिए कर रहे हैं तो आप इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। गलत कार्य के लिए, अनुचित कार्य के लिए इस मंत्र का प्रयोग ना करें, क्योंकि अगर आप किसी भी तरह के अनुचित कार्य के लिए, किसी भी तरह के गलत कार्य के लिए मंत्र का प्रयोग करेंगे तो उसका कर्मफल आपको ही भोगना पड़ेगा बाद में। ठीक है मित्रों, तो मंत्र मैं आपको बताता हूँ और इस मंत्र का इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं उसकी जानकारी भी मैं आपको देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो मंत्र है ये एक शाबर मंत्र है और शाबर मंत्रों को सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं होती, ये मंत्र स्वयं सिद्ध होते हैं। बस इनका थोड़ा सा जाप करना पड़ता है ताकि इनकी और भी ज़्यादा शक्ति बढ़ जाए। उसके लिए आपको क्या करना है कि इस मंत्र को 11 दिनों तक, इस मंत्र को 11 दिनों तक, 11 दिनों तक आपको 108 बार रोज जाप करना है। 11 दिनों तक 108 बार जाप करने से ये मंत्र शक्तिशाली बन जाता है और भी ज़्यादा शक्ति को अपने अंदर समाहित कर लेता है। उसके बाद में आपको क्या करना है कि कोई भी मीठी वस्तु आपको ले लेनी है। मंत्र मैं आपको बताता हूँ पहले, ठीक है, फिर इसका विधान और इसका प्रयोग भी मैं आपको बताता हूँ। मंत्र सुनिए मित्रों, मंत्र इस प्रकार है। ओम नमो काला कलवा काली रात, जिसकी पुतली मांझा राख, काला कलवा घाट वाट, सोती को जगाई लावे, बैठी को उठाई लावे, खड़ी को चला लाव वेगी, धरिया लाव मोहिनी जोहिनी, चल राजा की टांड। यह शाबर मंत्र है और आप लोगों की स्क्रीन पे भी ये मंत्र आ रहा होगा। जब आप इस मंत्र का प्रयोग करोगे तो करना कैसे प्रयोग देखिए। इस मंत्र को पहले तो आपको जप करके इसको जगा लेना है, शक्तिशाली बना लेना है। उसके लिए आप रुद्राक्ष की माला का इस्तेमाल कर सकते हो। आप इसको किसी भी समय जप कर सकते हो, सुबह, दोपहर, शाम, रात को, जब भी आपके पास समय हो। आप हाथ मुंह धो करके अच्छे से और आसन के ऊपर बैठिए अपने। उसके बाद में रुद्राक्ष की माला लेकर के इस मंत्र का जाप आपको 108 बार कर लेना है। ठीक है, अपने सामने आप किसी भी, आप अपने सामने आप किसी भी देसी घी का दीपक जला सकते हो, तेल का, तिल के तेल का, किसी भी सामग्री का दीपक आप जला सकते हो अपने समक्ष। नहीं तो उसकी भी आवश्यकता नहीं है, सिर्फ मंत्र का जप ही पर्याप्त है। ठीक है, और उसके बाद में प्रयोग कैसे करोगे देखिए, किसी भी मीठी, कोई भी मीठी वस्तु आपको ले लेनी है, जैसे कि गुड़ हो गया, लड्डू हो गया, बर्फ़ी हो गया, पेड़ा हो गया, कोई मिठाई हो गई, जलेबी हो गई, कोई चॉकलेट हो गई, तो इस प्रकार की कोई भी मीठी वस्तु आपको इस्तेमाल में लेनी है, ठीक है। उस मीठी वस्तु को अपने समक्ष आपको किसी भी पात्र में रखना है, किसी कटोरी में, प्लेट में, बर्तन में, किसी में भी आपको रख लेना है, ठीक है। और अपने आसन के ऊपर बैठ करके आपको ग्यारह बार मंत्र पढ़ना है और उस मीठी वस्तु पर फूंक मारनी है। फिर ग्यारह बार मंत्र पढ़ना है, फिर उस पर फूंक मारनी है, फिर ग्यारह बार मंत्र पढ़ना है, फिर उस पर फूंक मारनी है। वो जो सामग्री है, वो जो मिठाई है, वो जो वस्तु है जिसको आपने अभिमंत्रित किया है, वो सिद्ध हो जाएगी। किसके नाम से? जिसका आपको वशीकरण करना है, जिस लड़की का, जिस महिला का, ठीक है। जब वो सिद्ध हो जाए, जब वो शक्तिशाली बन जाए, और मंत्र के अंत में नाम भी बोलना है उसका, ठीक है। मंत्र जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो वहाँ पे लिखा हुआ है कि मंत्र के आखिरी में आपको स्त्री का नाम बोलना है, तो उसका नाम बोल बोल करके आपको जप करना है मंत्र को। और लेकिन जब आप सिद्ध करोगे मंत्र को, तब आपको नाम नहीं बोलना, यानी कि मंत्र को जगाते समय आपको किसी भी महिला का नाम नहीं बोलना है, सिर्फ आपको मंत्र जगाना है अपना। लेकिन जब आप इसका प्रयोग करोगे तब आपको महिला का नाम बोलना है, ठीक है। उसके बाद में उस वस्तु को किसी भी स्त्री को, किसी भी महिला को आपको खिला देना है जिसको, जिसको आप वश में करना चाहते हो। ये प्रयोग आपको तीन बार करना है मित्रों, ठीक है। तीन बार में इसका प्रचंड वशीकरण उसके ऊपर हो जाएगा और फिर उसके बाद में जो भी आपका कार्य उचित हो तो उसके लिए आप आगे अपना अग्रसर हो सकते हैं, ठीक है। गलत के लिए इस्तेमाल ना करें मित्रों, सही के लिए इस्तेमाल करें, ताकि आपका भी कल्याण हो सके और समाज का कल्याण हो सके, सभी का कल्याण हो सके। तो आशा करता हूँ मित्रों जो जानकारी मैंने आपको दी आपको समझ में आई होगी, आपको अच्छी लगी होगी। मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। जय माता रानी की।